कहते हैं भगवार एक जीवन में हर किसी की एक बाद जरूर सुता है और उसे वो मौका देता है जो वो बनना चाहता है जिससे करके वो अपनी बड़ी बन पड़ी किस्मत के कपार्ट भी खोल सकता है कुछ ऐसा ही शायद मौका दिया था इश्वन ने हमारे प्यारे जुब्ली स्टार दिनेश लाल यादफ उर्फ निरहवा को जिसका फायदा उठा कर आज निरहवा करोडों में खेल रहे है बता दे कि निरहवा आज अपने अक्टिंग स्किल्स और टैलन के दम पर दुरिया एक वक्त था जो निरह हुआ काफी मुश्किल जिन्दगी बिताते थे लेकिन आज वो करोड संपत्ति के मालिक है आज इस मुकाम तब पहुचने के लिए उन्होरे काफी महनत की है महनत लगर और जंता के प्यार की बदौलत आज आक्टर के पास किसी भी चीज की कमी नहीं है वो एक रॉयल लाइफ जी रहे हैं जैसे कि निराओं का घर बिहार में है बिहार सुनते ही ये बद समझ बैठेगा कि ऐसा वैसा है घर बिहार में जरूर है बगर काफी आली शान है उनका घर किसी महल से कम नहीं लगता घर में एंट्री करते ही आपको ए खुबसूरत सा जान हुआ जिखेगा जहां काफी खुबसूरत और शादार सोफे लगे हुए है अगर कबरे की दिवार की बात की जाए तो रोन अपने ड्राइंग रूम एक दिवार को अपने वाट से सजाय हुआ है और अपने बेजरूम को भी काफी आर्टिसिक तरीके से डेकुरेट कर आए हुआ है जाव वक्त निकाल कर किताबें पढ़ते हैं आपको बता दे कि सूपरस्टार निर्हों के घर में उनके साथ उनकी माताजी भी रहती है उन्होंने अपनी मा की सुख सुविधाओं के लिए घर में हर इंतजाम किये हुए है और उन्होंने पूजा घर से लेकर हर फैसिलिटी प्रवाइड की है जिसकी उनकी माताजी को जरूरत होती है इन सब के लावा लेवे रूम में भी निर्होंने काफी ध्यान दिया है उन्होंने घर में गार्टन भी बनवाय है जिसमें काफी खुबसूरत पौधें लगे हुए है सोसिस के माने तो एक्टर के की कीबत करी 같은 आहसमास होगी इसके लाव उनकी संपत्ती की बात कीजा तारीफ है इसके साथ उनसे सीखने को भी बहुत कुछ है उबीद करते हैं कि इसी तरह आक्टर की महनत और जंता का प्यार दुलार रंग लाता रहे और वो दिन दुगनी राच चौगनी तरक्की करें पुर्वांचा लाइफ की ऐसी ही लेटिस और चटपटी अपडेट्स और गॉसिप के लिए बने रहे हैं अपने फेवरिट चैनल पुर्वांचा लाइफ के साथ